श्री शिवाय नमस्तभ्यम दोस्तों, कल चौथ है। कौन सी चौथ है? सकट चौथ है, संकट चौथ है, संकष्टी चौथ है। 21 जनवरी 2022 को बहुत बड़ी चतुर्थी पड़ रही है। तो दोस्तों, इस चतुर्थी पर जो भी महिलाएँ व्रत रखने वाली हैं, सकट चौथ का व्रत रखने वाली हैं, जो अपने परिवार में अपने बच्चों की सुरक्षा के लिए, उनके स्वास्थ्य के लिए, उनके उज्जवल भविष्य के लिए इस व्रत को धारण करने वाली हैं, उनके लिए एक बहुत ही अचूक उपाय है। अगर वह लोग इस उपाय को करती हैं तो निश्चित ही उन्हें बहुत अचूक फल इससे देखने को मिलेगा। खुद श्री पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने अपनी शिव महापुराण कथा में बताया है। ध्यान से सुनिए, छोटा सा उपाय है, सिर्फ वही लोगों को करना है जो लोग इस सकट चौथ का व्रत रख रहे हैं, इस तिलकुट चौथ का व्रत रख रहे हैं, अन्यथा और किसी को नहीं करना है। ठीक है, व्रत रखने वाली महिलाओं के लिए ही सिर्फ यह उपाय है, अन्यथा आप लोग सुन सकते हैं ध्यान से। दोस्तों, आप लोग जब तिलकूट, सकट चौथ या संकष्टी चौथ की जो है पूजा कर रहे हो, आपने व्रत धारण किया हो और शाम के समय जब आप लोग चंद्रमा को अर्घ दे रहे हो, गणेश जी की पूजन कर रहे हो, तो ध्यान रखिएगा कि आप अपने पूजा स्थल पर, मतलब जहाँ पर आप लोग पूजन कर रहे हो इस सकट चौथ व्रत की, तो उस समय आप लोग जो है चावल के दाने या कुछ गेहूं के दाने, वैसे भी आप लोग रखते ही हैं, कोई इसमें बोलने वाली बात नहीं है, क्योंकि जब भी कोई पूजन होती है तो हम चावल के दाने कहीं ना कहीं किसी ना किसी ज़रूरत में रख ही देते हैं, या तो गेहूँ के दाने रख देते हैं। इन दोनों में से आपके पास कोई भी एक दाने हो तो मैं आपको चावल के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है, चावल हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो आपको करना क्या है, आपको पहली बात तो भगवान के सामने जब आप पूजन करने से पहले ही आपको जो है थोड़े बहुत चावल रख देना है, या आप किसी भी कार्य में जो है चावल को रख रहे हैं तो वहाँ पर रख दीजिए, ठीक है, और नहीं तो अलग से रख दीजिए कुछ दाने अलग से वहाँ पर गणेश जी के सामने, गणेश जी की पूजा करने वाले हैं वहाँ पर कुछ अलग से चावल के दाने रख दीजिए। चावल के दाने रखने के बाद पूजन वगैरह सब आपकी हो जाए, उसके बाद आप लोगों को जो है जैसे ही आप चंद्रमा को अर्घ दे दें, गणेश जी की पूजन हो जाए, स्तुति हो जाए, गणेश जी गणेश चालीसा का पाठ हो जाए, सभी काम हो जाए, उसके बाद आपको यह उपाय करना है। क्या करना है, आपने जो चावल के दाने रखे हों या किसी भी प्रयोग में आपने जो है पूजन स्थल पर चावल के दाने रखे हों या गेहूँ के दाने रखे हों, उनमें से पहले गणेश जी से आपको विनती करना है कि हे गणेश भगवान, हमें आशीर्वाद दीजिए, हमें आशीर्वाद प्रदान कीजिए, और हम आपके पास से ये दो चावल के दाने या दो या चार चावल के दाने या दो गेहूं के दाने या दो या चार गेहूं के दाने उठा रहे हैं, इन गेहूं में या इन चावल में आप अपना आशीर्वाद दीजिए। और, और ध्यान रखिए, यह जो आप चावल के दाने उठा रहे हैं यह सिर्फ उन्हीं महिलाओं को उठाने हैं जो महिलाएं सकट चौथ या तिलकुट चौथ का व्रत रखी हैं। पूजन करने के बाद, चंद्र को अर्घ देने के बाद, गणेश जी की पूजन करने के बाद, स्तुति करने के बाद, गणेश चालीसा का पाठ करने के बाद ही आपको इन दो चावल के दाने को उठाना है। चावल के दाने आपके पास भगवान गणेश का आशीर्वाद रहेगा और इन दो चावल के दानों को आप अपनी तिजोरी में भी रख सकते हैं। अगर आपके घर से कोई किसी बड़े काम के लिए जा रहा है, कोई बड़े प्रोजेक्ट के लिए जा रहा है, कोई किसी बिजनेस के लिए जा रहा है, कोई किसी जॉब के लिए जा रहा है, कोई किसी इंटरव्यू के लिए जा रहा है, कोई किसी एग्जाम देने के लिए जा रहा है, तो उस समय आपको यह दोनों चावल के दाने जो है उनकी जेब में रखने हैं या उनकी पॉकेट में, उनके पर्स में रख देने हैं। उनके साथ जो है ये दो या चार चावल के दाने या जो आपने गेहूँ के दाने उठाए वह आपको उनके साथ ही भेजने हैं। इस यह जो है गणेश जी का आशीर्वाद उनके साथ ही रहेगा। और यह उपाय सिर्फ घर के लोगों के लिए ही लागू होता है। जैसे कि आप किसी की मम्मी हैं तो आप अपने घर के लोगों को ही जो है यह दो चावल के दाने दें और किसी को आपको बाहर के लोगों को नहीं देना, ये काम नहीं करेगा। कीजिए इस उपाय को, हमें ज़रूर बताइए।
ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय, नमस्तुभ्यम।